इसलो प्रेंद्स , वल्कुम भाक। ise माय चनल ,य। उप आप सब अच्छे होंगे और अपने अपने खरोई और नवरात्रा की दूड़ का पूज़ा रहे होंगे , नवरात्रे चल रहे हैं और दूड़ का पूज़ा चल रहे हैं , तौध तो भी तरह नगे में काफी बजारों में रोनग भी है और यह अच्छे लोग भी मतलब को शॉपिंग ऑर चूरू हो गहे हैं तो अब हमने भी श्टार्ट करा है घर पे दिवाले की सफाई करने शुरू कर जो चुरू करी है तो पहले हमने जाएंग लोम से शुरू करा है यह करवा चोथ वाली जाली है तो इसको भी clean करेंगे तो यह मैंने कपड़ा भी लिया था एक एक्स्ट्र उसके उपर रखने के लिए थाली के उपर तो यह बहुत सुंदर है इसको भी watch करेंगे करवा चोथ भी त्यारी करेंगे कि यह देखिए कितना सुन्दर शाइन वाला कपड़ा है तो यह थाली को सजाके तिर उसके उपर जो ढखते हैं उसके लिए मैंने कपड़ा वाजार से लास्टाइम खरीदा था मैं अच्छा लगा तो मैंने कपड़ा तो अब तो इसे थाली पाउल है तो देखिए है जिए लगवा कि अंट फैसलिए तो और नहीं में देखिए देखिए यह तो दूडिन है डिवाली का माली दिन गाइधा असे तो यह बाउल है वाउल के स्पून शूब्स ने बाउल्स ने पीसे एक फिर नेच कहने रहने पर नहीं करते हैं प्लास्टी की शीट को पानी दिर जाये तो नीचे बुट को पहले होता गंदी भी नहीं है क्लीन है कि शीद बच्छाई हुई थी और यह बंदी रहती है ज्यादा तो इसको मैं सुखे कपड़े से प्रेंड्स यह मैंने नीचे रख दिया है यह मेरा एक डिनर सेट है यह यह लापुला का है और वह भी लापुला का ही है यह चार का ही सेट है जो आपको चार चार दिख रहे हैं तो यह फोर ही है और यह पुरा डिनर सेट है यह सिक्स का सेट है शिक्स सविंग प्लेट्स हैं और इनके साथ सारे इनके साथ तो यह दो मेरे सेट हैं जो मैंने यहां रखे हैं और उपर वाले में मैंने यहां सामने यह कप सोर यह रखा है सामने और उपर यह रखा है तो जो चीजे मुझे ज तो इसका मैंने आपको रव्यू और लिंक भी शेयर करा था तो यह भी एक मेरा दिवाली के लिए सेट है जो मैं सर्विंग एज ट्रे यूज करूंगी यह भी है तो यह मैं अभी ओपन करके नहीं रख रही हूं कि थोड़े से लग रहे हैं मुझे तो मैं इनको ऐसे ही इसमे तो निकाल लेंगे क्योंकि अभी तभी होंगे दिवाली के पास-पास तो इसलिए मैंन को भी ऐसे ही बंद करके इनकी अच्छी बैकिंग है तो इसलिए ऐसे रख रही हूं इनको ओपन करने की कुछ जब्रत तो यह की सेट है मैं लापला का लापिला का एक टी सेट है यह ली बंद में लापन करने हारी तो इसको भी हम क्लीक करके तो इसको भी मैं इसको भी कपड़े से साफ कर्या हूं को कि इसको ट्राइफ रखने के लिए तो इसको भी हम क्लीन करके यहां पे अभी आधने कर देंगे यह इनके बाउल जा नीचे यह देखे कितने ब्यूटिफुल जा यह हम ऐसे भी यूज सकते हैं वैसे इनके उपर लेट भी है रखने के लिए बहुत प्यादे से ड्राइट या निचाई वदारा रखने के लिए बहुत सुंदर से यह पीस है मुझे अच्छे लगे थी तो मैं लिया इसको भी यहां पर रखते हैं क्लीन करके ड्राइट वगारा यह मिठाई बगारा डालने के काम होते हैं यह दो पेर हैं इस तरह बहुत सुंदर से दो पेर हैं यह और इनके नीचे है यह यह ब्यूटिफ नहीं है तो मैंने मंगवाई थी वो त्रे मंगवाई थी चोटी-चोटी सी वह इस पर हम सब कर सकते हैं कुछ और भी रखके सब कर सकते हैं तो वैसी इनके लिए थी देखिए यह यह ऐसे सट है दो का कि इतना सुंदर सेट है तो जहां से इनको अच्छी पहले चैये तो इनको फिर मैं उठा लोंगी यहीं से और जो की समाल्यमें में सब करना होगा हो नहीं है यह बीट बीकर बीकर में तो अब आ जाते हैं नीचे बाली में और तो आ बजाए और ईग्लीन होगी अब कुछ रखने की सुर्वरत यहां पर होगी तो हम रख लेंगे, अदर्वाइस नहीं रखेंगे, तो यह सामडे मैंने कैसरो रखे हैं, सीलो के, विद लिड, यह ऐसे हैं, कुछ शिलो से, यह ऐसी पाउल्स है, और उनकी लिड है उपर से, यह तीन का सेट है, यह मैं यहां रखा हैं, बहुत सुन्दर अगरा भी मैंने इसको सेट करूँगी, कि यह कांच का है, तो मैंने अलग से सप्रेट अप्टिया भी सी, टरन आती है, तो इसको करते हैं, इसको क्लें, फ्रेंड जिए देखो कितनी अच्छी सिल्वर के बाउल्स हैं, और यह स्पून्स हैं, और यह इनके साथ इनकी ट्रे है, यह मेरी सिस इनको सर्फ कर सकते हैं, तो यह अच्छी लग रही है, अगर निकालो इनको इनको सर्फ करो, तो यह चीजे दिवाली फेस्टिवल्स के लिए ही काम आती है, जादा यूज नहीं होती है, तो इसलिए यह थोड़ी साफ ही है, क्यूंकि यह अच्छी से बॉक्स में पैकिंग यह बॉक्स के अंदर ही है, जैसे कि आपको दिख रहा है, तो यह भी रखेंगे, आज क्लीन करें, तो फ्रेंट यह एक और डिनर सेट है, यहां पर मैंने साइड पर रखा हूँ, ब्यूटिफुल सा डेली यूज नहीं होता, इसलिए इसको साइड पर रखा हूँ है, मैंन कितने संदर लग रहे हैं, देखिए दोनों का सेट कितना अच्छा लग रहा है, तो यह मेरा दो डिनर सेट हैं यहां पर, और यह मेरा टीका हो गया, और यह मेरा सर्विंग का हो गया, सारे मैंने ऐसे रखे हैं, आपनाइस करके, तो यह बहुत ब्यूटिफुल लूग का यह देखिए कितना संदर, तो फ्रेंड्स आज का हमारा मिशन कंप्लीट हो गया है, तो हमने सारी चीज़ें और प्राइस कर दी है, कोड़ा कर निकाल लिया है, डस्टिंग हो गई है, तो यह सारी कैबनेट देखिए कितने अच्छे दिख रही है, यह ब्यूटिफुल सी इसमें तो यह कांफी ब्यूटिफुल लग गया एक सारी कैबनेट तो बंदो के कुछ ऐसे दिखता है, यह देखिए, बंदो के एसके पहर से मिरर है तो यह काफी विशुल लग रहा लग रहा है, ड्ली, तो अ अब हमने दिवाली की सपाईयां शुरू करी रही है, यह द् वेक्यूम कर दिया है तो आपके साथ मैंने एक हॉल में शेयर करें थे यह अपना सोफा भी सारा वेक्यूम कर दिया है अब मैंने कपडे चेंज कर लिया थे क्यूंकि डस्ट बहुत हो रही थी, हेड वुष भी व् usual कर लिया था, ऐसे करके मैंने कुछ भाझ़ा हुआ था और मैं ऐसे करके कुछ बनी हुई थी, और अब मैंने separated अश्क्रेश को उतार दिया है और रूम के अच्छे और साफी कटन थे तो जुरूरत नहीं थी उनको वाश करने की तो इसलिए मैं अभी उनको रहने दिया जुरूरत पड़ेगी तो उनको भी कर लेंगे बाकी अलमोस्ट मेरी दिवाली की सफाई कंप्लीट होगी और मैंने आपके साथ शेयर करी है अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना पूले थैंक्स फॉर वाचिंग और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में लव यू आल बाई-बाई